समय समय पर महाभारत के होने या ना होने का सबूत मांगा जाता है इसे एक माइटोलोजिकल टेक्स्ट बताया जाता है विदेशी ताकते ही नहीं बलकि भारत में भी ऐसे लोग मौजूद हैं जो महाभारत इसकी कहानी और इसके पात्रों को मिथख बताते हैं ये सबी लोग अंग्रेजों द्वारा बनाई गई आरियन इन्वेजन थियोरी को सही मानते हैं इनका मानना है कि नौर्थ हिंडिया में आरियों का एक समूँ आया जो यूरोप से आया था ये लोग हतियार बनाना और चराना जानते थे और योद्धा थे इनका ये भी मानना है कि यूरोप से आये इनी आरियों ने भारत की संस्कृती को एक नहीं पहचान दी लेकिन सबूत सबूत कोई और ही कहानी बताते हैं और आरियन इन्वेजन थियोरी को पूरी तरह से गलत साबित करते हैं अब हम बात करते हैं उन सबूतों की जो महाभारत की कहानी इस ग्रंथ को सही साबित करते हैं ये बताते हैं कि ये एक historical fact है ये सबूत मिला उत्तर प्रदेश में बागबत जिले के सिनौली गाउं से जहां ASI यानि Archaeological Survey of India ने खुदाई की और उन्हें वहाँ ऐसे सबूत मिले जो महाभारत को एक historical text बताते हैं वो इस बात की गवाही भरते हैं कि भारत में पहले से ही ऐसे लोग थे जो योद्धा थे, हतियार चलाना और बनाना जानते थे ASI ने इस सभ्यता को मेसोपुटामिया की सभ्यता से भी कहीं जादा advance बताया क्योंकि जब मेसोपुटामिया चार पहियों पर अपने रत को balance करने की कोजिश में लगा था उस वक्ट भारत में दो पहिये वाले war chariot चल रहे थे जिने युद्ध में सिर्फ एक ही शक्स चलाता था सिनॉली में ये सब मिलना शुरू हुआ 2005 में जब खेतों में काम करते हुए एक किसान को खेत से तामे के बरतन के कुछ चुकड़े मिले उसने लोकल मीडिया को इसके बारे में बताया खबर जब ज़्यादा फैली तो एसाई ने सिनॉली में खुदाई शुरू कर दी और इस खुदाई में एसाई को रत मिले, सैने ताबूत मिले, तलवारे भी मिली और भी बहुत ज़्यादा अफशेश मिले 2005 में शुरू हुई ये खुदाई कुछ समय के बाद रोक दी गई लेकिन 13 सालों के बाद साल 2018 में एक बार फिर सिनॉली में खुदाई शुरू की गई और तब एसाई ने और भी बड़े इलाके में एक्सकिवेशन किया इस दोरान भी इसी तरीके के कई और अफशेश मिले इन सभी अफशेशों की जब कारबन डेटिंग की गई तो पता चला कि ये अफशेश लगबख 4000 साल पुराने है सुनॉली एक्सकिवेशन में जो चीजें मिली वो इतनी महत्तपुर्ण थी तीन चेरियट मिले और पांच कौफीन बरियल मिले उसके अलाबा दो शील्ड मिले और पांच तलवारे मिली ये लगबख 1900 से 2000 बीसी की ये तलवारे है और साथ साथ शील्ड का तलवार का और रत का मिलना ये दिखाता है कि यहाँ जो उस समय दो हजार 2100 से लेके और उसके पहले एक ऐसा क्लास जो वारियर था जिसकी चर्चा लगतार चाहे रामाइन हो महावारत हो, वेद हो, दश्राग युद्ध की बात हो कहीं भी आप किसी भी ग्रंथ में अगर लेंगे तो वारियर की चर्चा हो सिनौली की इस खुडाई में शाही ताबूत, ताबूतों के साथ रत, धनुशबान, तलवार, युद्ध में पहने जाने वाले हेलमेट ऐसी नाजाने कितनी चीज़ें मिली जो ये साबित करते हैं कि ताबूतों में रखे हुए शव युद्धाओं के ही हैं ताजुब की बात ये है कि एस आई के मताबिक सिनौली में पाए गए ये सभी अफशेश, स्वदेशी हैं मतलब इन में से कुछ भी, कोई भी हतियार, कोई भी रत, बाहर से नहीं, बलकि भारत में ही बनाया गया एसाई की रिसर्च के मताबिक करीब 4000 साल पहले उत्तर भारत में वैदिक काल था उन दिनों हिंदू रिती रिवाजों के अनुसार शव का धास अंसकार तीन तरीके से किया जाता था इन तीन तरीकों में से एक था शव को ताबूत में रखकर जमीन में गाड़ देना कि जब व्यक्ति मर कर स्वर्ग जाता है तो उसे वहाँ वही चीजे मिलती हैं जो उसके मरने के बाद उसके साथ दफनाई जाती है आर्केलोजिकल सर्विय ओफ इंडिया के जॉइन डिरेक्टर जनरल डॉक्टर संजे मंजुल का कहना है कि A.S.I.E. ये दावा तो नहीं करती कि सिनॉली में मिले साक्ष महाभारत की युद्धाओं के हैं लेकिन ये जरूर कहा जा सकता है कि जो भी साक्ष मिले हैं वो उसी काल के हैं सिनॉली ना केवल ये बात साबित करता है कि 4000 साल पहले भी भारत का युद्ध कोशल कितना मजबूत था बल्कि इस बात पर भी महर लगाता है कि वो युग बाकी दुनिया से कितना ज़ादा एडवांस था वैसे एक बात तो तह है कि अगर सिनॉली और उसके आसपास के अलाके में ASI और भी खुदाई करे और एक्सकिविशन करे तो और भी ज़ादा सबूत मिल सकते हैं और ये बात सावित हो सकती है कि महाभारत कोई mythological text नहीं बलकि एक historical event है मैं हूँ पारस कुठारी और भारत के इतिहास और culture से जुड़े कुछ ऐसे ही रोचक किस्से कहानिया जानने के लिए देखते रहिए न्योच